उनके भव्य मंदिर का निर्माण और उस तीर्थ क्षेत्र का विकास, इन विषयों को लेकर के आज पहली बार बैठने का अवसर हम लोगों को मिल रहा है। चूंकि मैं पुणे से आया हूं, मैं इसलिए भी बड़ा आह्लादित हूं कि आज का दिन छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती का दिन है। छत्रपति शिवाजी महाराज ने जिस प्रकार का काम किया, उसी प्रकार का काम आज इतिहास पुरुष ने हम लोगों को सौंपा है। भगवान श्री राम ने अपनी सेवा के लिए हमें बुलाया है। इस विनम्र भावना से इस सेवा कार्य का आरंभ करते हुए आज हम लोग सबसे पहले पूरे इतिहास में इस मंदिर के लिए जिन लोगों ने अपना योगदान दिया, आवश्यकता होने पर संघर्ष भी किया और अति आवश्यकता होने पर बलिदान भी दिया, उन सब लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहेंगे। इसके दो तबक्के हैं। 1987 तक एक प्राचीन काल का इतिहास रहा है, उन सब ऐतिहासिक पुरुषों को श्रद्धांजलि अर्पित होगी। उसके पश्चात इस संघर्ष का जो आधुनिक चरण है, उस चरण में जिन लोगों ने अपना योगदान दिया है, उन लोगों को भी हम बड़ी श्रद्धा और कृतज्ञता के साथ पूरे देश के प्रतिनिधि के रूप में अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे और उसके पश्चात इस बैठक की कार्यवाही का आरंभ होगा। जैसे कि एक न्यास को <clears throat> अपना काम आरंभ करने के लिए पहले स्वयं को व्यवस्थित होना पड़ता है, उस कार्य को हम पहले करेंगे। उसमें सबसे पहला काम तो यह है कि 15 न्यासी इसमें होने हैं, वो संख्या अभी तक पूरी नहीं है। इसलिए हम ये सोचेंगे कि हमें और किन महानुभावों को हमारे साथ जोड़ना है और उसके पश्चात उन सब लोगों को जोड़ने के बाद सबके साथ मिलकर के हम अनेक बातों का विचार करेंगे। जब किसी भी ट्रस्ट का काम आरंभ होना होता है तो सबसे पहले उसका कार्यालय कहाँ होना चाहिए, ये सोचना पड़ता है। उसका बैंक अकाउंट कहाँ होगा, ये सोचना पड़ता है। उसके लिए सिग्नेटरीज कौन होंगे, ये सोचना पड़ता है। ट्रस्ट यद्यपि 15 सदस्य रहेंगे, फिर भी कोई अध्यक्ष होगा, उपाध्यक्ष होगा, अथवा जैसे भी पदाधिकारी होंगे, उसका कोई सचिव होगा।